संसद के शीतकालीन सत्र में सोमवार की कार्रवाई में बाधा डालने के लिए अठहत्तर सांसदों को सदन से निलंबित कर दिया गया है। इन अठहत्तर सांसदों को बचे हुए शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। जिन सांसदों को निलंबित किया गया है, उनमें कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी, डीएमके सांसद टीआर बालू, टीएमसी के सौगात राय समेत दोनों सदनों के कई नेता शामिल हैं। इन सांसदों को निलंबित किए जाने से पहले गुरुवार को भी हंगामे के चलते चौदह सांसदों को निलंबित किया गया था। इन चौदह सांसदों को निलंबन को रद्द करने के लिए रविवार ही कांग्रेस सांसद और लोकसभा में पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा था। वहीं अब शीतकालीन सत्र की शेष अवधि के लिए अधीर रंजन चौधरी को भी निलंबित कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले यह संसद का आखिरी पूर्णकालिक सत्र है और चार दिन फिलहाल इस सत्र में बचे हुए हैं। सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के अपने अपने तर्क हैं। ऐसे में सवाल है कि विपक्ष की रणनीति आगे क्या रहेगी।